हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सब? आशा करती हूँ कि आप सब बहुत ही अच्छे होंगे। दोस्तों स्वागत है आप सभी का आपके अपने चैनल Rekha's Beauty World में। दोस्तों मैं रेखा आपको इस चैनल पर करा रही हूँ फुल प्रोफेशनल ब्यूटिशियन का कोर्स, जिसमें मैं आपको स्किन, मेकअप एंड हेयर तीनों से रिलेटेड पूरी नॉलेज दूंगी थ्योरी एंड डेमो के साथ। तो दोस्तों उसी में हम स्किन से रिलेटेड एक टॉपिक कर रहे थे, स्किन डिसऑर्डर। स्किन डिसऑर्डर्स क्या होते हैं उस पर भी मैंने एक डिटेल वीडियो बनाया है, उसका लिंक है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, तो वो वीडियो भी आप जरूर देखिएगा प्रॉपर नॉलेज के लिए, ठीक है। तो स्किन डिसऑर्डर्स को हमने तीन कैटेगरीज में डिवाइड किया था, सिबेशियस ग्लैंड के डिसऑर्डर एंड पिगमेंटेशन डिसऑर्डर और एजिंग से होने वाली जो समस्याएं होती है हमारे स्किन पर वो, ठीक है। तो उसमें पिगमेंटेशन से रिलेटेड जो डिसऑर्डर्स थे, पिगमेंटेशन डिसऑर्डर, वो हम कर चुके हैं ये वाला टॉपिक, उस पर उसको मैंने आपको फोर पार्ट्स में कंप्लीट कराया है। तो उन चारों videos का लिंक है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, तो वो videos आप जरूर देखिएगा ताकि आपका ये वाला टॉपिक भी अच्छे से क्लियर हो जाए, ठीक है। तो आज के वीडियो में हम सिबेशियस ग्लैंड से रिलेटेड डिसऑर्डर्स करेंगे। सिबेशियस ग्लैंड में हमारे कौन से डिसऑर्डर्स आते हैं उसके बारे में हम डिटेल नॉलेज लेंगे। तो थोड़ा सा ये जो टॉपिक है थोड़ा सा लंबा टॉपिक है, बड़ा है, तो एक वीडियो में ये कवर नहीं हो पाएगा। अगर एक ही वीडियो में मैं आपको कराने लगी तो वीडियो दो तीन घंटे का बन जाएगा, तो इसीलिए मैं आपको इसे पार्ट्स में कराऊंगी ताकि आप भी बोर ना हो और आप अच्छे से समझो चीजों को और अच्छे से आपको नॉलेज मिले। तो दोस्तों वीडियो को पूरा जरूर देखिएगा विदाउट स्किप किए, ताकि आपको पूरी नॉलेज मिल सके। और वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा, शेयर जरूर कीजिएगा अपने फ्रेंड्स के साथ, एंड मुझे कमेंट करके जरूर बताइएगा कि आज का वीडियो आपको कैसा लगा। और अगर अभी तक आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, आप फर्स्ट टाइम मेरा वीडियो देख रहे हैं, तो प्लीज जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, पास ही बने बेल आइकन को भी प्रेस करके ऑल पे क्लिक कर लीजिए ताकि आपको मेरे आने वाले सारे videos के नोटिफिकेशन मिल मिलते रहेंगे। आपका कोई भी वीडियो मिस नहीं होगा, क्योंकि मैं आपको इस चैनल पर स्किन, मेकअप एंड हेयर से रिलेटेड बहुत सारे videos देने वाली हूँ, पूरी नॉलेज देने वाली हूँ। तो जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, ये मेरी रिक्वेस्ट है आपसे, ठीक है। तो चलिए आज का वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो दोस्तों सेबेशियस ग्लैंड से रिलेटेड जो स्किन के डिसऑर्डर्स होते हैं उसमें हमारा आता है एक्ने। एक्ने हमारा सेबेशियस ग्लैंड से रिलेटेड डिसऑर्डर है। तो आज हम एक्ने के बारे में जानेंगे कि what is acne. तो दोस्तों सबसे पहले हम बात करते हैं कि what is acne, acne होता क्या है। तो एक्ने स्किन पर होने वाली एक कॉमन स्किन कंडीशन है, एक सामान्य सा विकार है जो कि हमारे ऑयल ग्लैंड्स को प्रभावित करता है, हमारे ऑयल ग्लैंड्स को अफेक्ट करता है। तो दोस्तों ये है हमारी स्किन जो कि तीन लेयर से मिलकर बनी हुई होती है, एपिडर्मिस, डर्मिस एंड हाइपोडर्मिस, ठीक है। एपिडर्मिस हमारी आउटर मोस्ट लेयर होती है, सबसे ऊपर वाली लेयर होती है, और ये है हमारी स्किन इस तरह से हमारी स्किन पर ये छोटे छोटे पोर्स होते हैं, स्किन पोर्स जिन्हें हम कहते हैं रोम छिद्र। ये हमारे स्किन के जो पोर्स होते हैं वो स्किन के पोर्स से ही हमारा एक पतला सा बाल भी बाहर निकल रहा होता है और ये स्किन के पोर्स इस कैनल के थ्रू, जिसे हम हेयर फॉलिकल कहते हैं, इस कैनल के थ्रू हमारे इन ऑयल ग्लैंड्स के साथ जुड़ा हुआ होता है। ये ऑयल ग्लैंड जिनकी आपने अभी बात की कि एक्ने ऑयल ग्लैंड्स को अफेक्ट करता है, तो ये हमारा पोर्स, स्किन का जो पोर होता है वो हमारे ऑयल ग्लैंड से कनेक्टेड होता है थ्रू द हेयर फॉलिकल, ठीक है। तो ऑयल ग्लैंड को हम क्या कहते हैं, सिबेशियस ग्लैंड कहते हैं ऑयल ग्लैंड्स को। सिबेशियस ग्लैंड का क्या काम होता है, सिबेशियस ग्लैंड एक तरह का ऑयल सिक्रेट करने का काम करते हैं। ऑयल जिसे कि सीबम कहते हैं, ये एक तरह का ऑयली सब्सटेंस होता है सीबम, जो कि हमारी स्किन को लुब्रिकेट करने का काम करता है, हमारी स्किन को नेचुरल तरीके से मॉइस्चराइज करने का काम करता है, हमारी स्किन को मॉइस्ट रखता है, जिससे हमारी स्किन ड्राई नहीं होती है, ठीक है। तो ये एक तरह का ऑयल बनाने का काम करता है। तो इसी जो ऑयल होता है, ये ऑयल क्या करता है, हमारी स्किन को लुब्रिकेट तो करता ही है, साथ के साथ हमारी स्किन में जो डेड स्किन सेल्स होते हैं उनको भी हमारी स्किन के सरफेस पर लाने का काम करता है इन पोर्स के थ्रू। दोस्तों कई बार क्या होता है कि स्किन के dead cells, dirt, pollution, makeup, dry oil, bacteria, ये सब क्या करते हैं, हमारे इस स्किन के पोर को ब्लॉक कर देते हैं। यानी कि ये हमारा जो स्किन का पोर है बिल्कुल क्लॉग्ड हो जाता है, बंद हो जाता है, अंदर की चीज बाहर नहीं निकल पाती, ठीक है। तो ये जो हमारा सिबेशियस ग्लैंड है जो कि ऑयल सिक्रीट कर रहा है, ऑयल सिक्रीशन हो रहा है यहाँ से, ये ऑयल भी हमारा बाहर नहीं निकल पाता। सिबेशियस ग्लैंड से हमारा ऑयल जो है बाहर पोर्स के थ्रू बाहर नहीं जा पाता, ये भी यहीं पर जमा होता रहता है धीरे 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 धीरे, ठीक है। तो इस वजह से क्या होता है, हमारी स्किन पर छोटा सा टाइनी बम्प हो जाता है, हल्की सी हमें स्किन, आपने देखा होता है जब एक्ने निकलने वाला होता है तो हमें वहां पे फील हो जाता है कि हाँ यहाँ पर हमें एक्ने होने वाला है, हल्की सी हमारी स्किन उठी हुई नजर आती है, हमें छोटा सा टाइनी बम्प हो जाता है, वो होता है हमारा एक्ने, ठीक है। अभी तो ये बहुत कॉमन कंडीशन है, बहुत सामान्य सी कंडीशन है, स्थिति है स्किन की, जो कि बहुत ज्यादा आपके लिए पेनफुल भी नहीं है, बट बस यही है कि जो एक्ने आपको ठीक होने के बाद वहां पर मार्क छोड़ सकता है। बट अगर ये प्रॉब्लम आपको बार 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 होती रहती है और आप इस पर ध्यान नहीं देते, स्किन केयर फॉलो नहीं करते, इसको ठीक करने की कोशिश नहीं करते, तो क्या होता है ये आगे की स्टेजेस में कन्वर्ट होती चली जाती है और फिर वो बहुत ज्यादा पेनफुल हो सकती है आपके लिए। आगे की सारी स्टेजेस कौन कौन सी होती हैं, किस तरीके से होती हैं, क्या रीजंस होते हैं, वो भी सारा मैं आपको आगे बताऊंगी। और एक्ने किस तरीके से फॉर्म होता है वो भी हम डिटेल में जानेंगे। तो अभी मैंने आपको बताया कि एक्चुअल में एक्ने होता क्या है, ये होता है हमारा एक्ने। आई होप कि आपको क्लियर हुआ होगा। दोस्तों ये था एक्ने, जो कि हमारे जो स्किन के पोर्स होते हैं वो जब ब्लॉक हो जाते हैं, स्किन के पोर्स बंद हो जाते हैं, तब हमें इस कंडीशन को फेस करना पड़ता है अपनी स्किन पर, ठीक है। तो पोर्स के क्लॉग्ड हो जाने की वजह से एक्ने वहां पर फॉर्म होना स्टार्ट हो जाता है।
तो एक्ने जो है दोस्तों किसी भी एज ग्रुप में आपको हो सकता है, ऐसा नहीं है कि आपको 20 की एज तक या 30 की एज तक ही एक्ने की प्रॉब्लम को फेस करना पड़ेगा। एक्ने आपको किसी भी एज ग्रुप में हो सकता है, बट दोस्तों एक्ने जो है टीन एज में ज्यादा आपको देखने को मिलता है, क्योंकि उस टाइमिंग में हमारे हार्मोन्स लेवल काफी ज्यादा चेंज हो रहे होते हैं, हमारे हार्मोन्स में बदलाव आ रहा होता है, जिसकी वजह से उस टाइम पीरियड में एक्ने की प्रॉब्लम को आपको ज्यादा फेस करना पड़ता है। दूसरा रीजन ये भी है कि टीनेज टाइम पीरियड में हम अपनी स्किन का उतना ज्यादा ख्याल भी नहीं रखते हैं, तो सारा जो डर्ट होती है, स्वेट होता है, मेकअप होता है, वो सब हमारे पोर्स को ब्लॉक करता रहता है। उस डर्ट, मेकअप, पॉल्यूशन के साथ ही हम रात को इसी तरीके से सो भी जाते हैं, तो धीरे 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 क्या होता है, हमारे पोर्स ब्लॉक होने ब्लॉक हो जाते हैं, क्लॉग्ड हो जाते हैं, जिसकी वजह से इस टाइम पीरियड में हमें एक्ने की प्रॉब्लम को बहुत ही ज्यादा फेस करना पड़ता है। ठीक है, तो दोस्तों ऐसा नहीं है कि एक्ने की जो स्किन कंडीशन है, एक्ने की जो स्किन प्रॉब्लम है वो आपको सिर्फ फेस पर ही होगी। एक्ने की प्रॉब्लम आपको फेस पर भी हो सकती है, आपको नेक पर भी हो सकती है, एक्ने हमें चेस्ट पर भी हो सकते हैं, हमारी पीठ पर भी हमें एक्ने की प्रॉब्लम हो सकती है और हमारे शोल्डर्स पे भी हमें एक्ने हो सकते हैं। ठीक है, ठीक है, तो ये कंडीशन जो है बहुत ज्यादा सीरियस कंडीशन नहीं है, बट हाँ जब आप इस पर ध्यान नहीं देते हैं और बार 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 आपको एक्ने की प्रॉब्लम होती है, आप उसको ठीक करने की कोशिश नहीं करते हैं, तो फिर ये थोड़ा थोड़ा गंभीर रूप लेती चली जाती है और आपके लिए काफी पेनफुल हो सकती है। तो सही समय पर इसका इलाज करना बहुत जरूरी है, सही समय पर स्किन केयर को फॉलो करना बहुत जरूरी है। तो दोस्तों ऐसा नहीं है कि जो एक्ने की प्रॉब्लम है वो सिर्फ ऑयली स्किन टाइप वाले लोगों को ही फेस करनी पड़ती है। जिनका ऑयली स्किन टाइप होता है उन्हीं उसी ऑयली स्किन पर ही एक्ने की प्रॉब्लम होती है। एक्ने की प्रॉब्लम हमें किसी भी स्किन टाइप पर हो सकता है, फिर चाहे ड्राई स्किन है, ऑयली स्किन है, कॉम्बिनेशन है, किसी भी स्किन टाइप पर हमें एक्ने की प्रॉब्लम हो सकती है। बट हाँ, जो ऑयली स्किन टाइप होता है उस पर ज़्यादा एक्ने होने के चांसेस होते हैं। ऑयली स्किन टाइप वालों लोगों को ज़्यादा एक्ने की प्रॉब्लम को फेस करना पड़ता है, क्योंकि उनके जो सिबेशियस ग्लैंड होते हैं वो ओवर एक्टिव होते हैं, बहुत ज़्यादा मात्रा में ऑयल का सिक्रीशन कर रहे होते हैं, सिबेशियस सीबम का सिक्रीशन हो रहा होता है वहाँ पर, तो उनके स्किन पर बहुत ज़्यादा ऑयल होता है और ऑयल बहुत जल्दी डर्ट को कैच करता है, जिसकी वजह से हमारे जो स्किन के पोर्स होते हैं वो ब्लॉक हो जाते हैं। ऑयली स्किन टाइप वाले लोगों के जो पोर्स होते हैं वो बहुत जल्दी ब्लॉक हो जाते हैं, जिसकी वजह से उन्हें बहुत ज़्यादा एक्ने की प्रॉब्लम को फेस करना पड़ता है। एंड दोस्तों जो ऑयली स्किन टाइप होता है वो बेस्ट स्किन टाइप होता है। अगर ऑयली स्किन टाइप वाले जो लोग होते हैं वो अपनी स्किन की बहुत अच्छे से केयर करें तो उनको एक्ने की प्रॉब्लम नहीं होगी। तो दोस्तों ये था हमारा एक्ने, जो कि हमारे स्किन के जो पोर्स होते हैं उनके बंद होने की वजह से हमें इस कंडीशन को फेस करना पड़ता है। अपने फेस पर, शोल्डर्स पर, नेक पर, चेस्ट पर, कहीं भी हमें एक्ने हो सकता है और किसी भी एज ग्रुप में हो सकता है। इसकी कोई पर्टिकुलर एज नहीं है कि आपको इसी एज ग्रुप में एक्ने की प्रॉब्लम को फेस करना पड़ेगा। ठीक है, तो आई होप कि आपका जो वीडियो था एक्ने का, what is acne, आपको क्लियर हुआ होगा। नेक्स्ट वीडियो में हम टाइप्स ऑफ एक्ने के बारे में बात करेंगे, टाइप्स ऑफ एक्ने बताऊंगी आपको मैं नेक्स्ट वीडियो में। तो आज का वीडियो अगर अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक जरूर कर दीजिएगा, शेयर जरूर कर दीजिएगा और मुझे कमेंट करके जरूर बताइएगा कि आज का वीडियो आपको कैसा लगा। और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से सब्सक्राइब भी कर, कर लीजिए ताकि आपको आगे आने वाले सारे videos के नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके पास पहुंच जाए। तो चलिए दोस्तों, जल्दी ही मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। तब तक ख्याल रखिए अपना और अपनों का और यूं ही प्यार बांटते रहिए। Take care, bye bye, thanks for watching.